तो आइसक्रीम खाना तो सभी को पसंद होता है, लेकिन दिक्कत क्या आ जाती है जब हमको घर पे बनाने का होता है तो लगता है कि बहुत झंझट है, हमसे नहीं बन पाएगी या बहुत सारी चीज़ों का यूज़ होगा जो कि मार्केट से लाना पड़ेगा। तो कई बार क्या होता है, हम सोचते हैं बनाने के लिए लेकिन नहीं बनाते हैं। पर आज मैं आप लोगों के लिए जो आइसक्रीम की रेसिपी लेके आई हूँ, ये बहुत ही यूनिक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी है फ्रेंड्स। आप लोग घर पे आराम से बना के तैयार कर सकते हैं। इसको हम बनाने वाले हैं आज gehu ke aate से। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। यहाँ पे हमने दो चम्मच जितना आटा लिया था, जो नॉर्मल खाने वाली चम्मच होती है उसी चम्मच से दो चम्मच जितना आटा लिया था। और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद से इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहना चाहिए। इसको बहुत बढ़िया से मिक्स करना है ताकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत अच्छी सी एकदम स्मूथ सी हमें मिल जाए। तो देखिए इस तरह से इसको मिक्स करना है और ये धीरे धीरे बहुत ही बढ़िया सा गाढ़ा होता जाएगा और थोड़ा हमें इसको पतला ही रखना है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है। तो आप लोग देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे। तो इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी देर में आप लोगों ने देखा फ्रेंड्स कितनी बढ़िया हो गई है, एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी है इसकी और हमको इसी प्रकार का चाहिए। तो बस अब हमारा ये बैटर बन के तैयार है। और फ्रेंड्स ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि हम gehu ke aate का इस यूज़ कर रहे हैं आइसक्रीम बनाने के लिए तो आटा आटा लगेगा या फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप मेरे कहने पे एक बार इस तरीके से ट्राई करके देखिएगा, बिल्कुल भी आपको फ्लेवर नहीं आएगा आटे का। और उसके बाद से देखिए हमने यहाँ पे लिया है हाफ लीटर दूध, यानी कि आधा किलो दूध, और इसको हम डालेंगे कढ़ाई में। डालने के बाद से इसको बढ़िया से चला लेंगे, नीचे तले में बिल्कुल भी ना चिपके। और बस इसको अच्छे से चलाते जाएंगे। तो कुछ टाइम तक हमको इसको चलाना है, जिससे क्या होगा दूध जो है गाढ़ा होने लगेगा। तो हमने यहाँ पे फुल क्रीम मिल्क का यूज़ किया है, आप चाहे तो गाय के दूध का या फिर या फिर बफेलो मिल्क का भी यूज़ आप कर सकते हैं। तो फुल क्रीम, काउ मिल्क या फिर बफेलो मिल्क, तीनों में से किसी एक को ले लीजिएगा। टोन्ड मिल्क का यूज़ मत करिएगा फ्रेंड्स, उससे हमारी आइसक्रीम अच्छी नहीं बनेगी। और जब ये थोड़ा थोड़ा थिक दिखने लगेगा तब हम यहाँ पे हमने जो आटे का बैटर बना के रखा था उसको भी इसी में डाल देंगे और इसको बढ़िया से चलाएंगे। इसको इस स्टेज पे चलाना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, वरना हमारी जो ये आइसक्रीम है अच्छी नहीं बनेगी, इसमें लम्स पड़ जाएंगे, जो कि हमें बिल्कुल भी नहीं पड़ने देना है। तो देखिए मैं बढ़िया से इसको चला लूँगी और जैसे ही हम इसमें गेहूँ का आटा डालते हैं इसकी जो कंसिस्टेंसी है जल्दी से गाढ़ी होने लगती है। तो दूध हमारा बहुत जल्दी से गाढ़ा होने लग जाता है। तो देखिए पहले कैसा था और अब कैसा हो गया है, ये मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को। तो साइड साइड में जितनी भी मलाई जमी हुई है इसको भी निकालते जाएंगे। और उसके बाद से हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं ढाई चम्मच जितनी चीनी। तो मैं यहाँ पे ढाई चम्मच चीनी यूज़ कर रही हूँ। आप लोग अगर मीठा थोड़ा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप तीन चम्मच भी डाल सकते हैं। तो चीनी आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और उसके बाद से फ्रेंड्स देखिए इसको बढ़िया से चलाएंगे। चलाने के बाद से क्या होगा, चीनी डालने के बाद से हमारा जो बैटर है थोड़ा सा पतला होता है, फिर इसको मिक्स किया जाएगा और, और देखिए थोड़ी सी देर में इतना गाढ़ा हो जाएगा। और अब हम यहाँ पे डाल देंगे दो से तीन इलायची को क्रश करके, जो हरी वाली इलायची होती है उसको क्रश करके डाल देंगे।
और इसकी कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ मैं आपको, देखिए कितनी बढ़िया हो गई है, हमको इसी प्रकार का चाहिए। और अब हम लेंगे यहाँ पे एक जार और इसमें सारे बैटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो हमें इस बैटर को एक बार पीसना है फ्रेंड्स, इसी प्रकार से पीसना है इसको। और पानी वगैरह बिल्कुल मत ऐड करिएगा, बस सारा बैटर ट्रांसफ़र करेंगे और इसको इसी तरीके से पीस लेंगे, जिससे क्या होगा, हमारी जो आइसक्रीम है वो बहुत ही क्रीमीनेस बनेगी, मतलब बहुत ही क्रीम वाली बनेगी। तो बहुत ही क्रीमी और बहुत ही फ्लफ़ी दिखती है इससे आइसक्रीम, तो इसलिए इसको चर्न करना बहुत ज़रूरी होता है। तो देखिए एक बार हमने इसको पीस लिया है, जिससे क्या होगा, हमारे जो बैटर है वो बहुत बढ़िया सा हो गया है, एकदम स्मूथ बैटर बन के तैयार हो गया, जिससे हमारी जो आइसक्रीम है वो भी एकदम स्मूथ स्मूथ बनेगी। और उसके बाद से हमने यहाँ पे इसको जमाने के लिए लिया है एक इस प्रकार का प्लास्टिक का टिफ़िन था हमारे पास, तो हम इसको ले रहे हैं। और अगर आपके पास ऐसा ना हो तो आप इस प्रकार के डिस्पोजल ग्लासेस जो आते हैं इसमें भी आइसक्रीम आराम से जमा सकते हैं। पर आज मैं यूज़ कर रही हूँ आइसक्रीम बनाने के लिए इस टिफ़िन का। तो इस प्रकार के जो नॉर्मल टिफ़िन या बॉक्स हैं फ्रेंड्स, इस ये सभी के घर में आसानी से मिल जाते हैं, तो आप इसमें आराम से इसको बना सकते हैं। तो देखिए हम इसमें सारा बैटर ट्रांसफ़र कर लेंगे और आप लोग देख सकते हैं कितना स्मूथ लग रहा है इसका बैटर देखने में। और उसके बाद से यहाँ पे हमने ली है बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं हो तो नॉर्मल जो फॉइल पेपर आता है जिसमें हम रोटी वगैरह पैक करते हैं वो आप ले सकते हैं इसकी जगह पे। तो एक बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जभी भी आप बटर पेपर या फिर फॉइल पेपर को कट करते हैं तो ये थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, आपके ढक्कन से बड़ा। देखिए इस तरीके से ढक्कन से बड़ा रहेगा तो ये सही रहेगा। और उसके बाद से ढक्कन को भी हम लगा देंगे। लगाने के बाद से अब हम रख देंगे इसको फ्रिज में दो घंटे के लिए। तो दो घंटे के बाद से वापस से हम इसको चेक करेंगे, क्योंकि अभी हमें इसको एक बार और ग्राइंड करना है। तो देखिए ये थोड़ा थोड़ा जमना स्टार्ट हो गया है, मैं आपको चम्मच से दिखाती हूँ। देख सकते हैं दो घंटे में कितना बढ़िया एकदम स्मूथ टेक्सचर इसका आ गया है और ये थोड़ी थोड़ी सी आइसक्रीम जमने लगी है। टेक्सचर आप लोग देख पा रहे होंगे इसका। तो दो घंटे के बाद से ही हमने इसको निकाला था और निकालने के बाद से वापस से इसको एक बार और तो वापस से पीसना है इसको। तो हम वापस से वही वाला जार ले लेंगे जिसमें हमने पहले इस बैटर को पीसा था। तो अब क्या करना है, सारा बैटर ट्रांसफ़र करेंगे। करने के बाद से सिर्फ एक बार घुमाना है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा देर तक मिक्सी चालू नहीं रखनी है हमको। एक बार चलाना है, फिर उसको रोक देना है, फिर दोबारा चालू करके फिर उसको रोक रोक के पीसना है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस दो बार मिक्सी चालू बंद करके पीस लीजिएगा। और कंटिन्यू बिल्कुल भी मत करिएगा, जैसे उससे क्या होगा ये बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा जो बैटर है, हमको बिल्कुल भी पतला नहीं करना है। तो जैसा मैंने बताया वैसा करिएगा। और उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स हमने भी यहाँ पे पीस लिया। पीसने के बाद से इसकी कंसिस्टेंसी आप लोग देख सकते हैं कितनी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी हो गई है और एकदम ही ये फ्लफीनेस भी इसमें आ गई है और एकदम क्रीमी जैसा लग रहा है। तो टेक्सचर आप लोग खुद देख सकते हैं कितना इम्प्रूव हो गया है इसका दो बार चर्न करने से।
तो अब हम क्या करेंगे, इसको वापस इस तरीके से मैं बस आपको कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ और फिर इसको ढक करके हम छोड़ देंगे सात से आठ घंटे के लिए। तो अब इस आइसक्रीम को जमने के लिए सात से आठ घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। अगर आपको इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह ऐड करने हैं तो वो इसी स्टेज पे ऐड कर दीजिएगा। करने के बाद से अब इसको छोड़ दीजिएगा सात से आठ घंटे के लिए। तो लीजिए फ्रेंड, सात से आठ घंटे हो गए हैं और अब मैं दिखाती हूँ आप लोगों को कि किस प्रकार से जमी है हमारी आइसक्रीम। तो टेक्सचर आप लोग ऊपर से देख पा रहे होंगे, ये बहुत बढ़िया बन करके, बहुत ही बढ़िया जम करके तैयार हुई है। और क्योंकि हमने ऊपर बटर पेपर लगाया था जिसकी वजह से इसमें, इस आइसक्रीम में बिल्कुल भी क्रिस्टल नहीं जमे हैं, जो कि होते हैं ना बर्फ़ के टुकड़े, बिल्कुल भी नहीं हुआ है वैसा। तो जिस तरीके से हमने बताया है वैसे ही फॉलो करिएगा आप लोग भी, आपकी आइसक्रीम भी बहुत बढ़िया बन करके तैयार होगी। तो आप लोग देख सकते हैं कितना स्मूथ बना है ये, और इसको मैं निकाल रही हूँ इस चम्मच की हेल्प से। तो देखिए टेक्सचर आप लोग देख पा रहे होंगे कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है ये। तो आप लोग भी इस प्रकार से बना सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही ईजी वे में बन जाती है। I hope आप लोग को हमारी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। उससे क्या होगा, हमारे आने वाली वीडियो की जो भी नोटिफिकेशन है वो आप लोग से कभी मिस नहीं होंगी, क्योंकि हम अपने चैनल पे इसी प्रकार की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेके आते रहेंगे। और पहले से भी बहुत सारी रेसिपीज़ अवेलेबल हैं फ्रेंड चैनल पे जो कि बहुत ही ईजी वे में बन करके तैयार हो गई हैं। तो अगर आप लोग चाहें तो एक बार जा करके हमारे चैनल पे भी देख सकते हैं। और बाकी आइसक्रीम तो आप लोगों ने देखा ही कितना इजी था इसको बनाना, बिल्कुल भी तामझाम नहीं था और फटाफट हमने इसको बना करके घर में ही तैयार किया। इसके लिए बस हमें चीनी, दूध और गेहूं के आटे की आवश्यकता थी। बाकी डेकोरेशन करना आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो करें, नहीं चाहें तो आप ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। तो हमने तो इसमें थोड़ा सा चॉकलेट सिरप जो होता है उसको डाला है और थोड़ी सी ये बॉल्स थी हमारे पास जो केक डेकोरेशन में यूज़ होती है वो भी हम डाल देंगे। तो इससे भी इसका जो टेस्ट है वो बहुत बढ़िया हो जाता है। और आप लोग देख सकते हैं कितना सुंदर आइसक्रीम बन के तैयार हुई है हमारी और कलर भी कितना बढ़िया आया है। चॉकलेट सिरप डाल दिया, इससे और भी ज़्यादा अच्छा दिख रहा है देखने में। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर रेसिपी ट्राई करते हैं तो फीडबैक शेयर करना तो बिल्कुल बनता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।